जलंदर लोकसभा की बाई लेक्षन भारतिये जन्ता पाइटी अपने प्रत्यासी को गोशिद भी कर दिया है हमारे प्रत्यासी इंदर एकपाल सिंग अटवाल चुनाव लड़ेंगे पथारा तारीक को वो अपना परचा डालेंगे नामांकन पत्रों देंगे और भारतिये जन्ता पाइटी पुरी ताकाच से इचुनाव लड़ेगी और हमें उम्मीद है कि जलंदर लोकसभा की जन्ता भारतिये जन्ता पाइटी के प्रत्यासी को जंगी बोटों से जिताएंगी और भारतिये जन्ता पाइटी के सांसद चलंदर से दिल्ली जाएंगे क्योंकि केंजर में मोदी जी के नेत्रुतों में भारतिये जन्ता पाइटी की सरकार विकास और डेवलंप्मेंट का एक ही मुद्दा को ध्यान में रखते हुए पिछले नव साल से काम कर रही है गरीब तक्ति को लेकर गरीब बिड़ी सोसीत से लेकर विश्व में बोदी सरकार भारतिये जन्ता पाइटी की सरकार ने बड़ी प्रतिष्ठा आसिल की है और पुरे देश में जनता का भरोसा मुदी जी के प्रती और भारतिय जनता पार्टी के प्रती काफी बड़ा भी है अनेक राजियों के चुनाव उपचुनाव हम भारे वोटों से जीते हैं इसका संदेश यही है कि देश की जनता आज भारतिय जनता पार्टी की केंदर की सर्कार से संतूस्त है और खुश भी है पिछले नौ साल से जलंदर में कॉंग्रेस के सांसद रहे नौ साल में कुछ नहीं हुआ है जलंदर में और जलंदर की जनता भी जानती है कि पिछले नौ साल से कॉंग्रेस को वोट दिया लेकिन जलंदर की जनता के जो अपेक्सा थी उनका जो सपना था उसमें कुछ नहीं हुआ है और एक opposition के MP बनते हुए कोई लाब जलंदर को नहीं मिला है कहीं सारे प्रस्थन पेंडिंग भी है और जलंदर का विकास भी रुख गया है भारतिये जनता पाई की वादा करती है कि नव साल में कुछ नहीं हुआ वो नव महिने में हमारे प्रत्यासी जित कर जाएंगे वो नव महिने में जलंदर की जनता का जो अफिक्सा अकांचा है जो प्रस्थन पेंडिंग है वो हम पूरा करेंगे नव साल में कुछ नहीं हुआ है नव महिना में हम करेंगे अमारी सरकार एंगे और इससे जलंदर की जनता को लाब מिलेगा दूसरी बात है कि आम आदमी पाइटी के जो उन्होंने वादा दिया था 22 की चुनाओं में पुरे पंजाब की जन्ता ने उनको बहुत प्रेम वोट काफी दिया लेकिन लोगों को ठगाई है और आम आदमी पाइटी ने कोई वादा पुरा नहीं किया है जन्ता में काफी रोस भी है जन्ता का मो भंग हो गया है जो बदलाव के कारण मो में आकर आम आदमी पाइटी को वोट दिये आज पूरी जन्ता पंजाब की उसका मो भंग भी हो गया है और उनको सबक सिखाने के लिए इस चुनाव महत्वपुन बनाए और जलंदर की जन्ता आम आदमी पाइटी को उनकी सरकार को सबक भी दिखाएगी और भारतिय जन्ता पाइटी को विजही बनाएगी आप सब जानते हैं कि पंजाब की कानून व्यवस्ता की स्तिती भी बहुत बिगरी हुई है और कोई भी राजिय और कोई भी राश्ट्रव कानून व्यवस्ता के बीना विकास ने कर सकती जहां कानून विवस्ता बिगर्ती है वहां विकास रुख जाता है क्योंकि लोग ड़ते हैं क्योंकि अगर investment करेंगे तो फोन आ जाएगा बताएंगे कितना लाग रुप्या दे दो वरना आपका काम हम रुखवा देंगे हम आपका वाला नहीं है, सिकायद कहां करें, तो पूरा विकास ठप हो जाता है, नया डिवलोपमेंट नहीं होता है, पहली सरत होती है डिवलोपमेंट की कानुन विवस्था ठीक होनी चाहिए, और उसका उत्तम उदारण है यूपी, यूपी में आज कानुन विवस्था, जिस तरीके से योगी जी की सरकार बाजबा की सरकार कर रही है और उसके ही कारण आज यूपी में बड़े-बड़े उद्योग भी आ गए है पिकास भी हो रहा है और यूपी आगे बढ़ रहा है तो मैं कई बार पंजाब आया हूँ जलंदर के लोगों से मिला हूँ बाके लोगों से मिल आज जनता में वो भी चर्चा हो रही है कि हमारे यहां भी यूपी जैसा कानुन व्यवस्ता होना चाहिए लोग बोलते हैं कि योगी जी जिस तरीके से कानुन व्यवस्ता चला रहे है योगी जी ने बताये था वहां कि यूपी के गुंडा यूपी छोड़ दे वरना उनको दुनिया से छोड़वा देंगे और वही रस्ते पर वह काम कर रहे हैं तो आज यूपी में गुंडा गिर्दी बंद हो गई है पुलीस का भी मोरल बढ़ा है और कानुन व्यवस्ता ठीक हो गी है और आज पंजाब की जनता भी वही कानुन व्यवस्ता चाहते हैं तो वह सि इसलिए मैं मानता हूं कि कानुन व्यवस्ता के नाम पर ही वह मुद्दा भी चुनाओं में महत्वपुनमुदा रहेगा और जनता जलंदर की जनता भारतिये जनता पार्टी को स्विकार हेगी वैसे भी जलंदर के आम आद्वी पार्टी के नेता विदायक भरष्टा चार की काफी सिकायत आ रही है लोग तरस्त है और भाजबा मोदी जी ने जिस तरके से भरष्टा चार के खिलाप जो जंग सुरू किया है पंजाब में भी और जलंदर में भी हम लोग भरष्टा चार के खिलाप हमारा जंग जारी रहेगा और हमारे एंपी अगर यहां से चुन कर जाएंगे तो भरष्टा चार के खिलाप वो भी काम करेंगे यह सारी बात आपके माध्यम से जलंदर लोकसबा की जंता को वोटर्स को हम लोग प्रस्तूत कर रहे हैं और मुझे पुरी उम्मीद है जिस तरीके से पिछले कहीं दिनों से जंता में कार्यकरता में लोगों में जो विश्वास बढ़ा है उस्सा है तो इसके कारण भारति कि जंता पार्टी इस बार अकेले ही चुनाव लड़ रही है और हम अपने दम पर अपने पैरों पर चुनाव लड़ेंगे जितेंगे एसी मुझे पुरी उम्मीद है कि कोई दुरंदर लीडर नहीं गए एक कल गया तो उससे कोई परक पढ़ने वाला नहीं है देखिए मैंने कल भी बताया था आज भी बता रहा हूं कि यह पूरा जो सराप की परमीशन का जो ब्रस्टाचार का मामला है और सिभी आई और बाकी कानूनी व्यवस्था में जो वहां काम कर रहे हैं उनको लगा होगा तो नोटिस दिया होगा अच्छा तो यह है कि वो सवायता करे जहां कि में मदद करे और उसका जवाब दे तो वो तो मैंने बताया ने कि कानून व्यवस्था और उसके बारे में टोटल फैलियों रे सरकार और जनता पंजाब की त्रस्त है और उसके कारणी उनको यह चटका देने के लिए भी यह चुनाव महतों पुना बनेगा कि वे टोड़ दूसमा कि बाटियु पारुड सुना है ने स्वाट फैल स्क्राइब फैलन विए आड गाड़गा यह चुक्थ थाफ़िक थे प्रभई थे तवच्छ तुट्समें वट्सक्टीं ऑट थेखिए गोटेश गलेट ने विए विए प्रवागिल बट्सक्राइ अम तो जानते ही ने कौन है वो कौन था बाद में पता चला कि यह इसे मामले में थे भारतिय जनता पार्टी ने जिस दिन अटवाल जी को जोइंग किया उस दिन पांच लोगों की परची हमने निका ली थी जिनको जोइंग करवाया उसमें उसका नाम नहीं है नंबर बन सब लोग आये थे बहुत लोग आये थे सब लोग वो प्रेस कॉंफरेंस में भी बैठे थे अब दिल्ली से जर्नालिस को बताएए देखें पर नहीं तो उसमें से दो-तिन लोगी थे तुसरा उस वक्त परची फाड़ी बारतिया जनता पाड़ी जोन करवाया उसको जोइड नहीं करवाया है उसकी परची नहीं नहीं निकाली है नमबर दो फिर वो नड़ा जी के घर पर गए जहां अमिसा जी और नड़ा जी के उनको अस्रेवाद लेना था अटवाल जी को हम लोग गए थे वहां भी सब लोग आ गये बहुत लोग आये ते बाहर थ उसको परची नहीं निकाली है उससे हमारा कोई समबन् tua है पंजाब में पिछले कई दिनों से सभी पार्टियों में से अच्छे अच्छे लोग भारतिय जंता पार्टी जोइन कर रहे हैं और आने वाले दिन में भी काफी लोग जोइन करेंगे आपको बदा रहा हूं क्योंकि अब पूरी पंजाब की मुड़ बन गई है कि भारतिय जंता पार्टी ही पंजाब को आगे बढ़ाएंगे पजब को मद्बूत करेंगे और मोदी जी के नित्रतों में यही सक्य होगा मोदी है तो इसके इसके कारण सबी पार्टियों में से अच्छे अच्छे लोग हमारी पार्टी जोइन कर रही है अटवाल जी बड़े अटवाल जी एक सेड्यूर कास लीडर अच्छे लीडर है उन्होंने काफी पिछड़े वुवे वर्गों के लिए काम किया है और यह सेड्यूर कास रिजर्वेशन सीट थी और सब अमारी पार्टी के लोगों का एक मत बना है कि उनको लड़ाएंगे तो उनकी स्वच और अच्छी प्रतिवा है तो उसको जनता में अच्छा मेसेज भी जाएगा और एक एक वर्ग भारतिये जनता पार्टी के साथ और जुडेंगे हम लोग तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास यही मंत्र के हलार पर उनको जोइन करवाया उनको लड़ा रहे है कि पंजाब टीवी ने प्रोग्राम कि लाया कि उस तो बाद ग्लोबल पंजाब टीवी बांद करता है यूट्यूब को उसी किस तरह देखते हैं ऐसा है कि पंजाब नल समंधित गल्पृतियती से दिए कोड़ा दा कम पोस्तरां से बोलता है बस्क्रेंड दे बाहर बोलता है बोड़ां दे अंदर और एक साल तो किसे भी पंजाबी ने मसूस भी नहीं किता कि सरकार ना दी कोई चीज है सरकारां मसूस हों दी हैं सरकारां दिख दी हैं ए ना मसूस हों देने ना दिख देने अगर दिखन केते पोस्तरां दिख देने लोग तंतर दी दोहाई देन मामला आए चाहराजपूरा देख पत्र कारने लगाया थी उदेते पर्चा करता इस करके ए लोगतंतर दी द्वाही पांदे ने पर लोगतंतर देंदर नहीं दा कोई विश्वास नी एक प्रशन आया थी मैं उन्नु जुरूर पहला पुछा थी जड़ा केजरी वाल नू कि जो एक एंगे वह सच है अगर और कारवाई कोई दूसरी स्टेट दोते इना दूंदी है और एक ग्रंटी इनल मैं कहते ना एजड़ी लीकर पॉलसी है दिल्ली वाली पंजाब देंदर नशा मुक्ति जगा करकर जिदा धारूदा जो हाल कीता है अगर जो हम लोका ने बंगड़ा है ना करो अगर जलंदर का विकास करना है तो बारतिय जल्ता पार्टी का पर्ट्यास को जिदा है कि आपने करप्शन के खिलाब बोला कि दिल्ली के सीर्म को अमने करवाई को जलंदर में इस पार्टी में पूला हुआ है आपके सब्सक्राइब यहां विजिलन जाप करूँ नहीं तब बंद हो गया पीछे कांड़े से मेलों पे और आप मेलों पे और आप नहीं पर समार्ट सिटी दे तैत आया है क्या एक प्रशन जिड़ें एंपी दे ने उनान देवे समने समाज नूँ खड़ा नहीं करना चाहिए कि मोधी साम ने जलंदर नू समार्ट सिटी बना ले नो सो क्रोड तो उपर पैसा पे जया एक एंपी देना पे जड़ा पैसा के अंदर आदा आया और लगे आज वो कोई भी पैसा दिखनी लिया 900 क्रोड ब्याकिते नहीं दिख रहा कि पर जिलंदर देंदर लगया और और जांदर नहीं करना तो इसकर के भारतिये जनता पाल्तिदा इस चुनाब चे अजंडा है कि जेड़ा पैसा 900 क्रोड तो उपर इत्थे स जिना लोगा ने कुर्दबूर्द कीता है और पूरी तरहना उना प्रस्टाचारी लोगा नू बे नकाब बीज़ेटी करेगी ए साड़ा जलंदर शैर्दली मुक्य मुद्दा है लेकिन इप्लिमेंटेशन जड़ी है स्टेट कोवर्मेंट कर दिए और जो दो आती स्टेट कोवर्मेंट के आड़े आती है लेकिन रस्ता करना लेकिन लोका ना जड़ा नो सो क्रोड़ पर आया है पूरा साब्लमा पंजाब सरकार को रहनी पावर हैगी है कि पूरे इंडिया देवेंचे टैमिल बैंक काम सके सब्सक्राइब करेगा इना देखिलाब प्रशन खड़े करेगा इना को लोग इना दी क्युमिट्मेंट देवारे पुच्छेगा कि जदों तुसी बोटा नहीं यहां सी उसवेले तुसी जड़े करेगा किसाना दी MSP करेगा इस पार्टी तो असी पुच्छा चैनल बंद क्यों होए है उन्हें कि केंदर सरकार दो इस तरह पिछे आता है आप पार्टी दी उत्पत्ती चूड़तों पैदा हो इस तुई की तबक्तों कर देओ चूड़ तो लेकर उन्हें सबसे बड़ी पालिटी को और हमारी पार्टी दुन्या की सबसे बड़ी पालिटी यह पार्टी और आगे बढ़ रहे हैं नए नगेले को छोड़ते ही रहते हैं लोग से पंजाब देवें चैनल भॉज़े हो रहे हैं उन्हाद देटा के रही हैं उन्हाद यह नहीं पुलाई करें देखें आज की प्रेश के केंडिडेट होसीत होने से पहले जो मेरा कारेकम बन गया था उसमें आज की प्रेश इस समय रखी थी प्रत्यासी अपना आपना कारेकम कारण वह अलग अलग जगा गया है इसलिए आगके प्रेश में उपस्तित थी कुछ नहीं पड़ेगा और भारतिय जनता पार्ती में लोग जो है आज मोदी के साथ है मोटर्स में मोदी के साथ है इससे पोई फर्फ नहीं के साथ है एक स्वादा जवाब आ रहे हैं पिर उस सवाल के जवाब देया है एक स्वादी रिपलाई आ रहे हैं तो अच्छान का जो इश्यू है वो बहुत गंबी बना हो पंजाब में और उसमें कम्यूटी टकाराब भी होते हैं तो उन्पे एंने से लगाया क्या वो बुट थे पूद्व होगा जो नहीं तो बड़ने नहीं तो जो शुद्वाद्वाद्र करने में प्लद्वाद्र ने ठोटा आपना पाई जारा के दा नहीं हो बाए जारा के दा नहीं हो हुआए जुक है